Trigonometry पढ़ तो लिया, लेकिन ये काम कहाँ आएगी? कहीं आएगी भी?
बिल्कुल आएंगी। आज देखेंगे हम ऐसे ढेर सारे रियल लाइफ प्रॉब्लम्स जिनको हम सॉल्व करेंगे Trigonometry के हेल्प से। तो तैयार हो to see the applications of trigonometry. Hello everyone, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class tenth maths applications of trigonometry का वन शॉट video. हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ और सिर्फ एक video में, और हमेशा की तरह सिर्फ इस एक video को देखकर आपके Concepts होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूँ Roshni from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology, social studies, सब कुछ absolutely for free only at LearnoHub dot com. तैयार हैं सभी लोग? Let's get started. तो मेरे प्यारे बच्चों, Applications of Trigonometry, जिसे कई बार हाइट्स एंड डिस्टेंसेस भी कहा जाता है, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और साथ ही साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो यहाँ पर मजेदार बात यह है कि हम कोई नए Concepts नहीं सीखेंगे, कोई नए फॉर्मूला नहीं सीखेंगे। यहाँ पर Trigonometry वाले लेसन में हमने जो भी चीजें पढ़ी थी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में, उसी को यूज करके हम रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। एग्जैक्टली। तो मतलब बहुत ही मजेदार होने वाला है और हम यहाँ पे ढेर सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे साथ-साथ में, ताकि इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आपको एक अच्छा खासा आइडिया लग जाए कि भाई ऐसा क्वेश्चन है तो इसे ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो लेकिन इस क्वेश्चन सॉल्विंग का सिलसिला शुरू करने से पहले तीन ऐसे Concepts हैं या फिर कह लो तीन ऐसे टर्म्स हैं जो आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, ये जो हमारे रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं, इन प्रॉब्लम्स को समझने के लिए इन तीन टर्म्स को समझना बहुत जरूरी है। तो कौन से हैं ये तीन टर्म्स? पहला लाइन ऑफ साइट, दूसरा एंगल ऑफ एलिवेशन, तीसरा एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, तो चलो एक एक करके इन तीनों टर्म्स को कर लेते हैं क्रिस्टल क्लियर। तो उससे पहले सभी लोग फटाफट से मुझे बताओ कि क्या आप सभी तैयार हो मेरे साथ Applications of Trigonometry आज अभी के अभी खत्म करने के लिए? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख डालो yes we are ready to make our concepts crystal clear. ठीक है, तो चलो अपनी कॉपी पेन के साथ बैठो, जैसे जैसे इस video को देखोगे मेरे साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व करते रहो। ठीक है, तो चलो सबसे पहले बात करते हैं लाइन ऑफ साइट। एक सिचुएशन लेते हैं। अब मैं अपने बालकनी में खड़ी हूं। अब अगर मुझे, मैं बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे देखूं तो मुझे सामने ये पेड़ दिख रहा है, लेकिन अगर मैं स्पेसिफिकली इस पेड़ के टॉप मोस्ट पॉइंट को देखना चाहूं तो मुझे क्या करना होगा? मुझे अपनी गर्दन यूं घुमानी होगी, राइट? तब जाके मैं इसके टॉप मोस्ट पॉइंट को देख पा रही हूं।
ठीक है। अब यही अगर मुझे इस पेड़ के बिल्कुल बेस पॉइंट को देखना है तो मुझे अपनी गर्दन कैसी घुमानी होगी? मुझे अपनी गर्दन यूं नीचे की तरफ घुमानी होगी, तब जाके मैं इसके बिल्कुल बेस वाले पॉइंट को देख पा रही हूँ, राइट। अब बच्चों बड़े ध्यान से देखो, इन दोनों ही सिचुएशन में मेरी आंखों से जब मैं इसके टॉप मोस्ट पॉइंट को देख रही हूं तो मेरी आंखों से उस पॉइंट तक, जिस पॉइंट को मैं देख रही हूं उस पॉइंट तक अगर मैं एक लाइन खींचूं तो उसे मैं कहूंगी लाइन ऑफ साइट। ठीक उसी तरीके से जब मैं इस ट्री के बेस पे देख रही हूं तो मेरी आंखों से उस पॉइंट तक अगर मैं एक लाइन खींचूं तो इस लाइन को हम कहेंगे लाइन ऑफ साइट। एग्जैक्टली, क्योंकि मतलब हमारी आईसाइट जिस तरफ जा रही है, जिस चीज को देख रही है उसकी तरफ जब हमारी आईसाइट जा रही है तो वो जो लाइन है उसे हम कहते हैं line of sight, right. Okay, तो लाइन ऑफ साइट का मतलब क्या हुआ कि मैं, मैं यहाँ पे क्या हूं? मैं हूं ऑब्जर्वर। क्यों? क्योंकि मैं ही तो ऑब्जर्व कर रही हूं। किसे ऑब्जर्व कर रही हूं? ट्री को ऑब्जर्व कर रही हूं, है ना। तो ऑब्जर्वर के आई से जो इस पॉइंट को ऑब्जर्व किया जा रहा है उस पॉइंट तक जो स्ट्रेट लाइन खींची जाती है उसे ही हम कहते हैं लाइन ऑफ साइट। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं दूसरे टर्म की तरफ, which is angle of elevation. अब बच्चों हमने नोटिस किया जब मुझे टॉप मोस्ट पॉइंट देखना है तो मुझे अपनी गर्दन ऊपर की तरफ कर ले जानी पड़ रही है, राइट। क्योंकि अगर मैं यूं हॉरिजॉन्टल, ये हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है, राइट, तो अगर मैं, मेरी लाइन ऑफ साइट जब हॉरिजॉन्टल है तब मुझे टॉप मोस्ट पॉइंट नहीं दिख रहा है, लेकिन जब मुझे टॉप मोस्ट पॉइंट देखना है तब मैं यूं घुमा रही हूं, यानी कि मेरी लाइन ऑफ साइट यूं चली जा रही है। अब ये लाइन ऑफ साइट हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल बना रही है वही तो है एंगल ऑफ एलिवेशन, राइट। मतलब कोई भी पॉइंट जो ऊपर की तरफ है उसे देखने के लिए हमें एलिवेट करना पड़ रहा है, हमें ऊपर की तरफ देखना पड़ रहा है। उस दौरान जो लाइन ऑफ साइट है वो हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल बना रही है और इसी एंगल को हम कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। ठीक उसी तरीके से एंगल ऑफ डिप्रेशन तो I am sure मेरे स्मार्ट बच्चे अब तक समझ ही चुके होंगे, है ना। अब इसी तरीके से जब मैं इस ट्री के बिल्कुल बेस वाले पॉइंट को देख रही हूं तो क्या हो रहा है, हॉरिजॉन्टल यहाँ पर है लेकिन मेरा लाइन ऑफ साइट ऐसे है, तो यानी कि हॉरिजॉन्टल के साथ ये लाइन ऑफ साइट जो एंगल बना रहा है वो क्या है, एंगल ऑफ डिप्रेशन। एग्जैक्टली। तो भाई ये तीनों टर्म्स तो I guess आप सभी को समझ में आ गया होगा, और अगर समझ में आ गया होगा तो आप समझ लो हाफ बैटल इज वन, लड़ाई आपने आधी जीत ही ली है। एग्जैक्टली, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पर हम कुछ भी नया नहीं सीखने वाले हैं, कोई नया फॉर्मूला नहीं, कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं, बस ये तीन टर्म्स से आपका परिचय कराना था, ताकि इसके बाद जैसे ही हम क्वेश्चन सॉल्व करने लगेंगे तो उस दौरान क्या होगा कि आप बड़ी जल्दी से कैच करोगे कि क्या दिया हुआ है और क्या निकालना है, ठीक है। तो अब बच्चों जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे अब क्वेश्चंस के साथ, तो हम देखेंगे इन सारे क्वेश्चंस में क्या सिमिलैरिटी होगी? हर क्वेश्चन में आप देखोगे या तो कोई टावर होगा, नहीं तो कोई बिल्डिंग होगी, नहीं तो कोई स्टैचू होगी। कहीं पर हम उस टावर की हाइट निकाल रहे होंगे तो कहीं पर हम उस टावर से अपनी डिस्टेंस निकाल रहे होंगे, मतलब ऑब्जर्वर की डिस्टेंस निकाल रहे होंगे टावर से। तो कहीं पर ऑब्जर्वर जब उस टावर के टॉप मोस्ट पॉइंट को देख रहा है तो उसका एंगल ऑफ एलिवेशन निकाल रहे होंगे, राइट। तो इस तरह के कई अलग-अलग सिचुएशंस अब हमारे सामने आने लगेंगे। बट एक चीज हमेशा ट्रू रहेगी इन सारे प्रॉब्लम्स के लिए, और वो ये है कि आप देखोगे किसी ना किसी तरीके से उसके अंदर बन रहा होगा एक राइट एंगल ट्रायंगल। ड्राइंग चाहे आपकी कैसी भी हो, बट Applications of Trigonometry के जितने भी प्रॉब्लम्स अब हम सॉल्व करेंगे हर में हमें बनानी पड़ेगी एक right angle triangle. In fact एक राइट एंगल ट्रायंगल वहां बन रही होगी, और जहां ये राइट एंगल ट्रायंगल होगी तो आप क्या देखोगे, हम यूज करने लगेंगे। अगर राइट एंगल ट्रायंगल होगी तो उसके अंदर एक परपेंडिकुलर होगा, एक हाइपोटेन्यूज होगा, एक बेस होगा, है ना। और हमें तो already sine theta, cos theta, sec theta, cosec theta, tan theta, cot theta, इन सब के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हमें पता ही है। तो हम क्या करने लगेंगे, इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर इन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के हेल्प से कभी हम टावर की हाइट निकाल रहे होंगे, कभी हम एंगल ऑफ एलिवेशन निकाल रहे होंगे, तो कभी हम टावर से अपनी डिस्टेंस निकाल रहे होंगे। ऐसी अलग-अलग वैल्यूज हम निकाल रहे होंगे, राइट। इसका मतलब कुछ रॉकेट साइंस तो ये बिल्कुल ही नहीं है, इनफैक्ट बिल्कुल भी मुश्किल चैप्टर नहीं है। अगर ये Concepts आपको समझ में आ रखे हैं, मेरे साथ आप गिन के 10 क्वेश्चन सॉल्व करो, ये मेरा गारंटी है, ये मेरा वादा है कि गिन के 10 क्वेश्चंस आप मेरे साथ अभी इस वीडियो के दौरान सॉल्व करो। उसके बाद आप अपनी कोई सी भी टेक्स्ट बुक उठाओ, आप सारे के सारे क्वेश्चंस खुद से सॉल्व कर पाओगे। तो बच्चों बार बार कह रही हूँ कि इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए मैथमेटिकल कैलकुलेशन ज्यादा कुछ भी इन्वॉल्व नहीं है। इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन के मीनिंग को समझना, क्वेश्चन में जो इंग्लिश लिखी हुई है उस इंग्लिश को समझना, या जिस भी लैंग्वेज में आप मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो उस क्वेश्चन की को लॉजिकली समझना कि क्या हो रहा है, क्या दिया हुआ है, क्या निकालना है। अगर वो आपने कर लिया तो I don't think आप कहीं पर भी फंसोगे, ठीक है। और वैसे भी अभी मैं ढेर सारे क्वेश्चंस आपके साथ करने वाली हूँ प्रैक्टिस, और इन क्वेश्चंस को करने के बाद आप एनीवेज सारे क्वेश्चंस बिल्कुल आप मास्टरी हासिल कर लोगे ऑन Applications of Trigonometry, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सभी लोग रेडी हो आप क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। क्या बताओ, फटाफट से बताओ, क्या आप लोग रेडी हो? Are you ready? तो चलो अब शुरू करेंगे हम Problem solving. तो चलो बच्चों शुरुआत करें हम हमारे Problem solving की। तो यहाँ पर है हमारा Problem नंबर 1, और सबसे पहला प्रॉब्लम किसके ऊपर है?
सर्कस आर्टिस्ट के ऊपर। सर्कस तो देखा ही होगा कभी ना कभी, बचपन में ही सही देखा ही होगा कभी ना कभी। ओके, आ, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, a circus artist is climbing a 20 metre long rope. ठीक है, ये है 20 मीटर लॉन्ग रोप। ये जो आर्टिस्ट है ये इस पे क्लाइंब करेंगे, तो लिखते जाएँगे हम जो जो चीजें हमारे पास दी हुई है। 20 मीटर इस रोप की लेंथ है, which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole. ये क्या है? ये है हमारा वर्टिकल पोल जिसके टॉप से ये यहाँ से टाइड है, ठीक है, टू द ग्राउंड। और दूसरा एंड इसका कहाँ पे टाइड है? ग्राउंड पे टाइड है, ठीक है। Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground is 30 degree. मतलब ये रोप जो है ये ग्राउंड के साथ, ग्राउंड कहाँ पे है? ग्राउंड इस तरीके से है, हॉरिजॉन्टल लाइन, इसके साथ ये कितना एंगल बना रहा है? ये बना रहा है 30 डिग्री। मुझे क्या निकालना है? हाइट ऑफ दिस पोल, इस पोल की हाइट निकालनी है मुझे, ठीक है। अब देखो बन गया एक राइट एंगल ट्रायंगल, मैंने पहले ही बताया था बनेगा एक राइट एंगल ट्रायंगल। अब आप बोलोगे मैम कैसे पता ये 90 डिग्री है? जाहिर सी बात है यार, ये पोल जो जमीन पे खड़ा है वो पोल तो 90 डिग्री पे ही खड़ा है जमीन पे, राइट। तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। अब आप मुझे बताओगे कि यहाँ पर अगर मुझे ये वाली हाइट निकालनी है तो मैं कैसे निकाल सकती हूँ? मेरे पास थीटा दिया हुआ है 30 डिग्री, ये अगर थीटा है, थोड़ा सा Trigonometry याद करो, Trigonometry के कॉन्सेप्ट, ये है थीटा, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा बेस, है कि नहीं? थीटा के ऑपोजिट वाला साइड क्या हो जाता है? ये हो जाएगा परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा हाइपोटेन्यूज, है कि नहीं? तो बेस हाइपोटेन्यूज परपेंडिकुलर हमें पता है, ठीक है भाई। अब 30 डिग्री हमें पता है। अब देखो यहाँ पे बेस की वैल्यू तो दी हुई नहीं है, वैल्यू किसकी दी हुई है? हाइपोटेन्यूज की वैल्यू दी हुई है, परपेंडिकुलर की वैल्यू मुझे निकालनी है। अब फटाफट से अपने दिमाग में रिकॉल करो हमारे छहों के छहों ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, कौन सा वो रेशियो था जिसमें हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर इन्वॉल्व था? Sine theta was P by H, perpendicular by hypotenuse. काम बन गया अपना। तो हमें याद आ गया हमारा ये प्यारा सा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो कि था sine theta is equal to perpendicular by hypotenuse, ठीक है। यहाँ पे हमें ना हाइट निकालनी है, इस हाइट को एच से कंफ्यूज मत हो जाना, ये परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। ओके, अब थीटा की वैल्यू कितनी दी हुई है? थीटा की वैल्यू दी हुई है 30 डिग्री, परपेंडिकुलर की वैल्यू हमें पता नहीं है, p is not known, और हाइपोटेन्यूज की वैल्यू दी हुई है 20, तो इसका मतलब परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 20 into sine thirty degree. Sine thirty degree कितना होता है? फटाफट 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 answer. Sine thirty degree is one by two exactly.
तो यानी कि ये इसकी वैल्यू कितनी हो गई, 10 मीटर। पी यहाँ पे क्या है भाई, परपेंडिकुलर यहाँ पे क्या है, कुछ भी नहीं बल्कि हाइट ऑफ द पोल है। तो यानी कि ये जो हमारा पोल है, इस पोल का हाइट कितना है, 10 मीटर्स है, and that is our answer. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन था ये एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, है ना, जहाँ पर एकदम क्वेश्चन को पढ़ते ही ज्यादा दिमाग पे जोर ही नहीं लगाना पड़ा कि भाई इसका you know diagram कैसे बनेगा, क्या बनेगा, नहीं बनेगा। एकदम सीधा क्वेश्चन था। क्वेश्चन पढ़ा, जो पढ़ा उसको बस ड्रॉ किया तो तुरंत हमारे सामने ये राइट एंगल ट्रायंगल आ जाएगा, जिसका हाइपोटेन्यूज पता है, थीटा पता है, परपेंडिकुलर की वैल्यू निकालनी है। It was a very simple question, लेकिन सारे क्वेश्चन इतने सिंपल नहीं होंगे, बट मुश्किल भी नहीं होंगे। ठीक है, आगे बढ़े। I hope आप लोगों ने भी मेरे साथ सॉल्व किया है। चलो आगे बढ़ते हैं।
तुम्हारा आंसर आया क्या?
तो चलो बच्चों अब देखते हैं हम प्रॉब्लम नंबर 2। ये प्रॉब्लम कहता है a tree breaks due to storm. मतलब एक ट्री जो पहले अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग एंड स्टाउट खड़ा था, एक दिन इतनी तेज आंधी आई कि ये ट्री उसे विथस्टैंड नहीं कर पाया, बर्दाश्त नहीं कर पाया और टूट गया। किस तरीके से टूटा? Such that the broken part bends so that the top of the tree touches the ground, making an angle 30 degree with it. मतलब वो कुछ इस तरीके से गिरा कि ट्री का जो ऊपर का पोर्शन है वो ग्राउंड को टच कर गया। देखो ये ऐसे करके गिरा तो ये ग्राउंड को टच कर गया और ग्राउंड को कुछ इस तरीके से टच किया that it is making an angle of 30 degree with the ground. ठीक है, अब इस सिचुएशन को देखो क्या बन गया है इस सिचुएशन में, एक राइट एंगल ट्रायंगल एग्जैक्टली, जिसमें थीटा हमें पता है। Okay, the distance between the foot of the tree and to the point where the top touches the ground is 8 metre. इस ट्री का फुट कहाँ पे है? ये है foot of the tree, right, और ये है वो पॉइंट जहाँ पर टॉप जो है ग्राउंड को टच कर रहा है, और इन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस दिया हुआ है 8 मीटर्स। यानी कि इस राइट एंगल ट्रायंगल में बेस की वैल्यू दी हुई है, थीटा की वैल्यू दी हुई है। हमें निकालना क्या है? Find the height of the tree. Tree की हाइट निकालनी है। अब कौन बताएगा मुझे हाइट ऑफ द ट्री मतलब क्या निकालना है? हाइपोटेन्यूज निकालना है या फिर परपेंडिकुलर निकालना है? कुछ बच्चे कहेंगे परपेंडिकुलर निकालना है, और जो बच्चे ऐसा कहेंगे वो गलत कह रहे हैं। हाइट ऑफ द ट्री बच्चों, इस डायग्राम में देखो ट्री की हाइट सिर्फ इतनी थोड़ी है, ट्री की हाइट कितनी है? ये प्लस ये, भाई टूट के बेंड हो गया है बट है तो वो भी अभी भी ट्री का ही पार्ट। तो ट्री का हाइट निकालने के लिए हमें परपेंडिकुलर भी निकालना होगा, हाइपोटेन्यूज भी निकालना होगा और दोनों को जोड़ देना होगा एग्जैक्टली। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये है हमारा परपेंडिकुलर, ये है हमारा हाइपोटेन्यूज, Assuming this is a straight line, तो ये हाइपोटेन्यूज है और बेस दिया हुआ है, मतलब हमारा काम अभी क्या है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज निकालना, फिर दोनों को जोड़ देना। ग्रेट, तो क्या करेंगे, अब b दिया हुआ है, थीटा दिया हुआ है, ठीक है। अगर हम मदद लेते हैं कॉस थीटा की, कॉस थीटा क्या होता है, b by h, है ना, b by h होता है। B हमें पता है, हाइपोटेन्यूज नहीं पता है, तो हाइपोटेन्यूज हो जाएगा b upon cos theta. B की वैल्यू है 8, cos theta cos 30 degree. अब cos 30 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ, टेबल याद करो, root three by two exactly, क्योंकि साइन थीटा की जैसी वैल्यूज जाती है कॉस थीटा की उसी की उल्टी चलती है, तो साइन 60 डिग्री की जो वैल्यू है वही कॉस 30 की वैल्यू होती है। So this will be root three by two, ठीक है, यानी कि इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं eight into two by root over three, ठीक है, ये हाइपोटेन्यूज की वैल्यू हो जाएगी, लेट्स से इतना metres. So this is actually 16 upon root three metres, ठीक है। अगर हम नीचे इरेशनल नंबर नहीं चाहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, ऊपर नीचे दोनों तरफ रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो नीचे क्या हो जाएगा, root three into root three will be three, ठीक है। तो इतना आ गया, ओके। बट कहानी खत्म नहीं हुई क्योंकि अभी तक हमने सिर्फ हाइपोटेन्यूज की वैल्यू निकाली है, है ना। अब हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, परपेंडिकुलर की। परपेंडिकुलर की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, साइन थीटा से निकाल लो। साइन थीटा होता है पी अपॉन एच, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू हो जाएगी एच इंटू साइन थीटा, है कि नहीं। अब देखो h की वैल्यू अभी अभी निकाली है हमने 16 root three divided by three into sine theta, that is sine 30 degree which is one by two, तो ये हो जाएगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो यानी कि ये हो जाएगी eight root three divided by three metres, ठीक है। तो इस तरीके से हमने परपेंडिकुलर की भी वैल्यू निकाल ली। अब हम निकालेंगे height of the tree. Height of the tree क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर की वैल्यू प्लस हाइपोटेन्यूज की वैल्यू। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू है eight root three by three plus hypotenuse की वैल्यू है sixteen root three by three. तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा twenty four root three by three, three eight ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आंसर हो जाएगा एट रूट थ्री मीटर्स। तो हाइट ऑफ द ट्री, तो इसका मतलब हाइट ऑफ द ट्री जो हमें निकालना था उसकी वैल्यू निकल के आ गई eight root three metres, right.
सिंपल था, मुश्किल तो नहीं था, इस क्वेश्चन को मुश्किल तो नहीं कह सकते हो, बट हाँ जो पिछला क्वेश्चन हमने किया था उससे ये एक लेवल थोड़ा सा आगे बढ़ा है। एज इन इस क्वेश्चन में कम से कम आपको इतना दिमाग लगाना पड़ा कि भाई ट्री ब्रेक हो गया है तो मेरा डायग्राम इस तरीके का बनेगा, है ना। अगर ये डायग्राम आपने बना लिया तो उसके बाद फिर कुछ खास बचा नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, आपने भी सॉल्व किया है, अमेजिंग। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलो बच्चों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, जहां पे बोला गया है a contractor plans to install two slides for the children to play in the park. Park में इस तरह के स्लाइड्स हम सभी ने देखे हैं, शायद आप लोगों ने बचपन में इस तरह के स्लाइड्स पे खूब सारी मस्ती भी की होगी। तो सबसे पहले स्लाइड को दिमाग में विजुअलाइज करो, कैसा होता है स्लाइड। एक इस तरह का स्लैंटिंग सा स्लोप होता है जिसमें बच्चे बैठते हैं और यूं सर से स्लाइड करके खूब मजे करते हैं, है ना। तो ये जो है हमारे ग्राउंड के हॉरिजॉन्टल से किसी एक एंगल में इंक्लाइंड होता है। अगर ये मेरा ज़मीन है तो वो स्लाइड जो है इस तरीके से एक एंगल में इंक्लाइंड होता है, ठीक है। और ये जो है ये इस स्लाइड की हाइट होती है कि वो कितनी ऊंची है, है ना, ठीक है। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है। अब देखते हैं भाई कॉन्ट्रैक्टर ने क्या प्लान किया है। उसने प्लान किया है for the children below the age of five years she prefers to have a slide whose top is at a height of 1.5 metres. जाहिर सी बात है यार, छोटे बच्चों के लिए एक स्लाइड जिसकी हाइट थोड़ी कम हो, बड़े बच्चों के लिए दूसरी स्लाइड जिसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा हो। तो इसने प्लान किया कि भाई एक स्लाइड जो रहेगी वो ज़्यादा ऊंची नहीं रहेगी, यानी कि उसकी हाइट कितनी रहेगी, 1.5 मीटर। स्लाइड की हाइट मतलब ये वाली हाइट कि कितने ऊंचे हाइट पर वो स्लाइड है, ठीक है। And is inclined at an angle of 30 degree to the ground, और इसका जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन होगा वो 30 डिग्री होगा। तो ये कौन से बच्चों के लिए है, जिन बच्चों की एज जो है that is less than five years, ठीक है, बहुत बढ़िया, अच्छा प्लान है। दूसरी तरफ for elder children she wants to have a steep slide at a height of three metres and inclined at an angle of 60 degree to the ground. जो थोड़े बड़े बच्चे हैं उनके लिए जो स्लाइड होगी उसकी हाइट होगी कितनी, उसकी हाइट होगी थ्री मीटर और उसका जो ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है ये होगा 60 डिग्री, ठीक है। तो ये कौन से बच्चों के लिए है, जिनकी एज फाइव इयर्स से ज़्यादा है, ठीक है। तो मतलब कॉन्ट्रैक्टर ने ये प्लान किया कि वो ये दो स्लाइड्स को इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। पर सवाल क्या पूछा गया है, what should be the length of the slide in each case. दोनों ही केस में स्लाइड की लेंथ कितनी होनी चाहिए। स्लाइड की हाइट की जब हम बात करते हैं तो दिस इज द हाइट, मतलब जमीन से कितनी ऊंचाई पर है वो स्लाइड, और स्लाइड का लेंथ मतलब ये जो स्लाइड करने वाली जो जगह है उसकी लेंथ कितनी है। तो मतलब यहाँ पर लेट अस सपोज इसकी लेंथ एल है, यहाँ पर लेट अस सपोज इसकी लेंथ एल डैश है, ठीक है। तो मुझे एल और एल डैश की वैल्यूज निकालनी है।
ठीक है, क्या निकालना बहुत मुश्किल है? बिल्कुल भी नहीं मैम। क्या है ये? एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें थीटा पता है, जिसमें परपेंडिकुलर पता है। निकालना क्या है? हाइपोटेन्यूज। इतना ही तो करना है। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज से रिलेट करता हुआ कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है? Sine theta. बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर अभी मैं बात कर रही हूँ इस वाले सिचुएशन की। तो साइन थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर जो कि है 1.5 मीटर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज जो कि है एल। एल तो है यहाँ पे हाइपोटेन्यूज, है ना, तो यानी कि एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 1.5 divided by sine 30, sine 30 is one by two, तो यानी कि ये हो जाएगा 3 मीटर्स। तो इस वाले केस में छोटे बच्चों की जो स्लाइड है उसकी लेंथ कितनी होगी? उसकी लेंथ होगी 3 मीटर्स। बड़े बच्चों की जो स्लाइड है वहां पर क्या सिचुएशन है? यहां पर देखो साइन 60 डिग्री क्या हो जाएगा? साइन 60 डिग्री, ये यहाँ पे परपेंडिकुलर है और ये इसका हाइपोटेन्यूज है, है ना, तो P by H, perpendicular is 3 metres, H की जगह लिख देंगे एल डैश जिसकी वैल्यू हमको निकालनी है, है ना। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं L dash will be 3 upon sine 60 degree which is root three by two, तो ये हो जाएगा six by root over three. अगर ऊपर नीचे दोनों तरफ हम रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स रूट, तो ये हो जाएगा six root three divided by three, three two ज़ा सिक्स, तो ये हो जाएगा two root over three metre. तो ये हो जाएगी हाइट ऑफ द स्लाइड। ठीक है, तो पहले वाले केस में स्लाइड, स्लाइड की जो लेंथ है दैट इज 3 मीटर, दूसरे केस में स्लाइड की जो लेंथ है that will be two root over three metres. तो चलो बच्चों तैयार हो देखने के लिए प्रॉब्लम नंबर 4। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक उड़ती हुई पतंग, क्योंकि द क्वेश्चन इज अबाउट पतंग। A kite is flying at a height of 60 meter above the ground. मतलब ये जो काइट है ये ग्राउंड से किस हाइट पर है? 60 मीटर्स हाइट पर है। Okay, the string attached to the kite is temporarily tied to a point on the ground. मतलब पतंग की जो ये डोर है, ये जो रस्सी है, ये जो स्ट्रिंग है, ये ग्राउंड के किसी पॉइंट पर टेम्पोररीली फिक्स किया हुआ है। The inclination of the string with the ground is 60 degree. मतलब ये जो स्ट्रिंग जो है, मान लो कि ये ग्राउंड लेवल है, तो ग्राउंड के साथ ये क्या एंगल बना रही है? 60 डिग्री बना रही है। Find the length of the string assuming that there is no slack in the string. हमें क्या निकालना है? इस स्ट्रिंग का लेंथ निकालना है। ठीक है, अच्छा इसका क्या मतलब हुआ? Assume that there is no slack in the string. बोलने का मतलब है कि ये जो स्ट्रिंग है, ये जो रस्सी है, ये ग्राउंड के इस पॉइंट से लेकर के काइट तक बिल्कुल स्ट्रेट है, बीच में इसका कुछ भी टेढ़ा मेढ़ा गिट्ठा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट है। ओके, बहुत बढ़िया। तो हमें क्या मिल गया है, एक राइट, राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया है। ऐसे ढेर सारे क्वेश्चंस इसके पहले भी सॉल्व किए हैं, तो यही तक ट्रिकी पार्ट था जिसमें आपको ये राइट एंगल ट्रायंगल ढंग से बनाना था, है ना। तो अब हमें थीटा पता है, परपेंडिकुलर पता है, हाइपोटेन्यूज निकालना है। परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज को इन्वॉल्व करता हुआ है हमारे पास साइन थीटा। सबको अब तो ये सवाल बच्चों वाला लग रहा होगा, है कि नहीं? तो साइन थीटा क्या होता है, perpendicular by hypotenuse P upon H. तो यहाँ पर पी क्या है 60 मीटर्स, एच क्या है एल, और साइन 60 डिग्री क्या हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। तो यानी कि एल क्या हो जाएगा 60 इंटू एल इधर गया तो 60 into two divided by root three, ठीक है। तो ये हो जाएगा 120 बाई रूट थ्री। अगर हम ऊपर नीचे रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा 120 root three divided by three, three four ज़ा ट्वेल्व ज़ीरो, तो ये हो जाएगा 40 रूट थ्री मीटर्स। तो ये हो जाएगा लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग। तो चलो बच्चों, अब हम लोग देखेंगे प्रॉब्लम नंबर फाइव। अब धीरे-धीरे करके हम हमारे प्रॉब्लम के स्टैंडर्ड को थोड़ा सा बढ़ाते जाएंगे। ऐसा नहीं कि बहुत मुश्किल हो जाएगा, बट धीरे-धीरे you know अब जो पिछला वाला क्वेश्चन था, अब आपको बहुत बचकाना लग रहा होगा वैसा क्वेश्चन है कि नहीं, तो इसीलिए थोड़े क्वेश्चंस भी मजेदार होने चाहिए ताकि you know आपका एंगेजमेंट बना रहे, है कि नहीं, वरना आपको लगेगा कि क्या आसान से क्वेश्चन हैं ये, है ना। चलो अब देखते हैं ये प्रॉब्लम नंबर फाइव। सिचुएशन को समझेंगे हम। सिचुएशन क्या है, अ 1.5 मीटर टॉल बॉय, जो कि ये बॉय है हमारा, इस बॉय की हाइट दी हुई है 1.5 मीटर। बड़े ध्यान से सुनना। Is standing at some distance from a 30 metre tall building. ये बिल्डिंग है जिसकी हाइट है 30 मीटर, ये बॉय है जिसकी हाइट है 1.5 मीटर, ये बॉय बिल्डिंग से कुछ डिस्टेंस पे खड़ा है, ठीक है। The angle of elevation from his eyes to the top of the building increases from 30 degree to 60 degree as he walks towards the building. अब क्या होता है, जैसे मान लो एक लंबी सी बिल्डिंग है, आप खुद ये ट्राई करके देखो। मान लो मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, कुछ ही दूर पे एक बहुत ऊंचा सा बिल्डिंग है। जब मैं यहाँ से देख रही हूँ तो मैं ऐसे देख रही हूँ, लेकिन जैसे जैसे मैं उस बिल्डिंग के पास जा रही हूँ तो क्या हो रहा है, मेरा जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो और बढ़ता चला जा रहा है, राइट। मुझे अपनी गर्दन और यूं करनी पड़ रही है उस बिल्डिंग के टॉप मोस्ट पॉइंट को देखने के लिए, है ना। तो कुछ वैसा ही इस बॉय के साथ भी हो रहा है। देखो क्या हो रहा है। तो बोलने का मतलब है कि पहले ये बॉय यहाँ पे था, राइट, मतलब बिफोर वो यहाँ था, आफ्टर कुछ टाइम के बाद वो यहाँ पे आ गया। जब वो इस पॉइंट पे था उस समय क्या थी सिचुएशन, इसकी एंगल ऑफ एलिवेशन जो थी वो 30 डिग्री थी।
लेकिन जैसे जैसे ये बिल्डिंग के करीब आ रहा है तो इसका एंगल ऑफ एलिवेशन कैसे बढ़ गया? 30 डिग्री से इसका एंगल ऑफ एलिवेशन हो गया 60 डिग्री। ये समझ में आ गया यहाँ तक? ओके। और हमारे पास क्या दिया हुआ था? हमारे पास ये दिया हुआ था कि ये जो बॉय है इसकी हाइट है 1.5 मीटर, ठीक है, और ये जो बिल्डिंग है इस बिल्डिंग की हाइट कितनी है? 30 मीटर्स। इस पूरे बिल्डिंग की हाइट कितनी है? ये है 30 मीटर। बहुत बढ़िया। हमें क्या निकालना है? Find the distance he walked towards the building. मतलब पहले बंदा यहाँ पे था, यहाँ से यहाँ तक जो ये गया ये कितना डिस्टेंस था, यानी कि ये वाला जो डिस्टेंस है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, ये हमें निकालना है। तो यहाँ तक इस क्वेश्चन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जब इस, आप इस क्वेश्चन को समझ सको और इस डायग्राम को बना सको, राइट। मतलब पहले यहाँ पे था वो, तब उसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन था वो 30 डिग्री था, यहाँ से वो यहाँ गया तो उसका एंगल ऑफ एलिवेशन कितना हो गया? 60 डिग्री, है ना। अब बच्चों बताओ मुझे कि यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है, है ना। तो ये दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, एक तो ये वाला ट्रायंगल और दूसरा ये वाला ट्रायंगल, राइट। यहाँ पर दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये हो जाएगा हमारा हाइपोटेन्यूज, मतलब इस वाले ट्रायंगल में ये हो जाएगा, छोटे वाले में ये हो जाएगा, ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। बेस भी हमें पता है, इधर का ये वाला रीजन बेस हो जाएगा। अब अगर मैं परपेंडिकुलर की बात करूं तो परपेंडिकुलर का हाइट कहाँ तक जाएगा? इस पूरे बिल्डिंग का हाइट है 30 मीटर, बट जो मेरा राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है वो पूरे बिल्डिंग को लेकर तो नहीं बन रहा है। देखो ना आप ध्यान से, क्योंकि जो हमारा जो बेस पॉइंट है वो तो इस बच्चे का आई है, इस बच्चे अपना आई, इसका आई का लेवल जहां पे है वहां से हम लेंगे ना, उसी को हम बेस मान के चलेंगे, है ना। लेकिन बच्चे की हाइट है 1.5 मीटर, टावर की हाइट है 30 मीटर, मतलब टावर की हाइट तो ग्राउंड से दी हुई है, बट जो मेरा राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, राइट एंगल ट्रायंगल का जो बेस है वो ग्राउंड पे नहीं है, उसका बेस बच्चे के आई लेवल पे है, है ना। तो इसका मतलब मेरे इस राइट एंगल ट्रायंगल का, अब इस बिल्डिंग की हाइट चाहे जो मर्जी हो, बट मेरा जो राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे बना, लेट अस सपोज कि ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो अगर मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल को मैं देखूं तो मेरी जो हाइट है इसकी, मतलब परपेंडिकुलर जो है मेरा, वो तो सिर्फ ए बी ए सी है, है कि नहीं। तो यानी कि इस राइट एंगल ट्रायंगल का जो मेरा परपेंडिकुलर है, तो अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी की बात करूं तो इस ट्रायंगल ए बी सी में जो ए सी की जो वैल्यू है वो कितनी होगी? पूरे बिल्डिंग की height minus height of the boy, है ना, वही तो होगी। ये पूरे बिल्डिंग की हाइट है, इसमें से अगर बच्चे की हाइट को सब्ट्रैक्ट कर दो तो तुम्हें क्या मिल जाएगा? एसी की वैल्यू मिल जाएगी। तो एसी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 30 मीटर, जो कि हाइट ऑफ द बिल्डिंग है, माइनस 1.5 मीटर, जो कि बॉय की हाइट है।
है कि नहीं? तो ये कितना आ गया, ये हो जाएगा 28.5 मीटर। अब बच्चों ध्यान देना है कि ये 28.5 मीटर जो है वो हमारे राइट एंगल ट्रायंगल का परपेंडिकुलर है, ठीक है। मतलब अब हमारे पास क्या-क्या दिया हुआ है, थीटा दिया हुआ है इन दोनों ट्रायंगल्स का, और परपेंडिकुलर की वैल्यू हमें पता है 28.5, ठीक है। अच्छा, कि निकालना क्या है वो भी मैंने बता दिया था, ये है हमारा क्वेश्चन मार्क। अब इस वाले लेंथ की वैल्यू निकालने के लिए मुझे पूरे बेस की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तभी जाके इसको मैं कैलकुलेट कर पाऊंगी। तो इस वाले पॉइंट को भी एक नाम दे देते हैं, लेट अस से डी, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब एक एक ट्रायंगल पे एक बार में फोकस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले फोकस करते हैं ट्रायंगल ए बी सी पे, मतलब जो सबसे बड़ी वाली ट्रायंगल है, ठीक है। मेरे को इस हाइपोटेन्यूज की वैल्यू से कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि परपेंडिकुलर मुझे पता है, जो वैल्यू मुझे निकालनी है वो वैल्यू मैं बेस की वैल्यू निकाल के निकाल लूंगी, है ना। तो मैं ऐसे एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पे फोकस करूंगी which deals with perpendicular and base. P by B कौन है, tan थीटा, एग्जैक्टली। तो अब ट्रायंगल ए बी सी में चलते हैं, तो ए बी सी में मेरा थीटा क्या है, 30 डिग्री। तो हम लिख सकते हैं tan 30 degree is equal to P upon B. P की वैल्यू हो जाएगी 28.5 अपॉन बी। बी क्या हो जाएगा, ए बी सी का बी हो जाएगा पूरा बी सी, तो ये हो जाएगा बी सी, ठीक है। तो इसका मतलब यहां से हम क्या लिख सकते हैं, यहां से हम बी सी की वैल्यू निकाल सकते हैं, है ना, ठीक है। अभी के लिए हम इसको क्या लिख सकते हैं, इस पूरे चीज को हम ऐसे लिख सकते हैं, tan 30 डिग्री क्या होता है, one upon root three. So one upon root three is equal to twenty eight point five by B C, यानी कि हम लिख सकते हैं B C is equal to root over three into twenty eight point five. ये हमें एक बात पता चली, बी सी की वैल्यू पता चली, ग्रेट। अब हम अपना फोकस शिफ्ट करेंगे दूसरे ट्रायंगल पे, which is triangle A D C. तो चलो अब फोकस हमारा चला गया है कहाँ पे, ट्रायंगल ए डी सी में। अब ट्रायंगल ए डी सी पे भी हमारा फोकस किस पे रहेगा, tan थीटा पे ही। क्यों? क्योंकि हमें परपेंडिकुलर और बेस से ही मतलब है। तो यहाँ पर tan थीटा, थीटा की वैल्यू है 60 डिग्री, तो यहाँ पर tan 60 डिग्री क्या हो जाएगा, P by B, परपेंडिकुलर की वैल्यू यहाँ पर भी सेम रहेगी 28.5, और बेस की वैल्यू इस यहाँ पे कितनी हो जाएगी, डी सी, ठीक है, ओके। तो अब डी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डीसी को हम क्या लिख सकते हैं, DC will be equal to 28.5 divided by tan 60 degree. Tan 60 degree क्या होता है, रूट ओवर थ्री, ठीक है। तो ये हमें दूसरी बात पता चल गई। अब बच्चों निकालना क्या है, अभी तक में हमने क्या क्या निकाला, फर्स्ट एक्सप्रेशन से हमने बीसी की वैल्यू निकाली, दूसरे एक्सप्रेशन से हमने डीसी की वैल्यू निकाली, ठीक है, बीसी मतलब पूरा निकाल लिया, डीसी भी निकाल लिया। बट मुझे इस क्वेश्चन में कौन सी वैल्यू निकालनी थी? मुझे इस क्वेश्चन में बीडी की वैल्यू निकालनी थी, है कि नहीं? और बीडी क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ बीडी क्या हो जाएगा, बीडी इज नथिंग बट ये पूरा बीसी माइनस डीसी, तो बीडी हो जाएगा बीसी माइनस डीसी, है कि नहीं? चलो यहाँ पे इसको कर लेंगे सॉल्व फटाक से, देखते रहो इधर। तो बीडी की जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, बीसी, बीसी मतलब root three into twenty eight point five minus twenty eight point five divided by root three. अब तो कुछ है नहीं, सिंपल मैथमेटिक्स, 28.5 हमने बाहर ले लिया तो अंदर root three minus one by root three. तो इसको अगर हम कैलकुलेट कर लें तो आ जाएगा हमारा आंसर। तो ये कैलकुलेशन तो आप कर ही लोगे, इसमें कुछ खास नहीं है, ठीक है ना। तो मतलब इसमें अप्रोच कैसा था, ये क्वेश्चन थोड़ा अलग था, अभी तक हम जितने क्वेश्चन कर रहे थे उससे थोड़ा सा अलग था, राइट। इसमें एक सिचुएशन था कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे गया बंदा, राइट। अब आपको सोचना है कि ये डायग्राम सही सही बनना है यहाँ पर भी, कि मुझे ये निकालनी है, बीडी की वैल्यू निकालनी है, यानी कि मुझे ये बेस जो है दोनों ही ट्रायंगल्स के अंदर से बेस निकालना है, दोनों के ट्रायंगल के अंदर से बेस निकाल लिया, दोनों की वैल्यू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें ये मिल जाएगा कि इसने कितना डिस्टेंस कवर किया था यहाँ से यहाँ तक आने के लिए, है कि नहीं। तो इस तरीके से इस अप्रोच से हम ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। देखा जाए तो मुश्किल नहीं है, लेकिन ये वाला फिगर को सही से बनाना जरूरी है। बहुत बार क्या होता है कि बच्चे ना वो इतना लंबा सा वर्ड प्रॉब्लम देख के डर जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि क्या हो रहा है, राइट। तो जब आप मेरे साथ 10 क्वेश्चंस कर लोगे ना, तो आपकी वो जो क्या कहते हैं ना उसको आइडिया, वो जो अप्रोच का जो आइडिया है ना वो आपको लग जाएगा। तो उसके बाद जब आप कोई से भी क्वेश्चन देखोगे तो एटलीस्ट आप इस डायग्राम को बना पाओगे, ठीक है। तो do you agree with me? क्या आपको लग रहा है कि धीरे-धीरे हर एक क्वेश्चन के साथ क्लैरिटी जो है वो बढ़ती चली जा रही है? ग्रेट, चलो आगे बढ़ेंगे। तो चलो बच्चों अब देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 6। यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, एक स्टैचू दिख रही है। फटाफट से मुझे कमेंट में लिख के बताओ कौन सा स्टैचू है ये। तो प्रॉब्लम क्या कहता है, अ स्टैचू 1.6 मीटर टॉल, हालांकि ये स्टैचू 1.6 मीटर टॉल तो नहीं है, एनीवेज, uh, तो एक 1.6 मीटर टॉल स्टैचू जो है stands on top of a pedestal. Pedestal क्या होता है, जैसे स्टैचू के नीचे एक स्टैंड टाइप का होता है जिसके ऊपर वो स्टैचू खड़ा होता है, राइट। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो है ना, दिस इज द पेडेस्टल, और ये जो है ये स्टैचू है, ठीक है, okay. From a point on the ground, अच्छा स्टैचू की हाइट कितनी दी हुई है, 1.6 मीटर। ये जो हाइट है this doesn't include the height of the pedestal, okay. From a point on the ground angle of elevation of top of statue is 60 degree, ठीक है। मतलब मान लेते हैं ये हमारा एक पॉइंट है, ठीक है, इस पॉइंट से स्टैचू के टॉप को अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है? 60 डिग्री, मतलब ये ग्राउंड के साथ जो एंगल ऑफ एलिवेशन होगा दैट विल बी 60 डिग्री। ये एक बात हमारे पास दी हुई है। दूसरी बात क्या दी हुई है? And from the same point angle of elevation of top of the pedestal is 45 degree. Pedestal का टॉप कहाँ पे है? यहाँ पे, राइट, ये पेडेस्टल है। तो इसी पॉइंट से अगर पेडेस्टल के टॉप को देखें तो जो एंगल बनेगा दैट एंगल इज 45 डिग्री। ठीक है, अब राइट एंगल ट्रायंगल कहाँ बन रहा है भाई? स्टैचू के हाइट को भी तो एक लाइन खींच दो यहाँ पे, तो बन गया एक हमारा राइट एंगल ट्रायंगल, है कि नहीं? बन गया राइट एंगल ट्रायंगल, ग्रेट। अब निकालना क्या है? Find the height of the pedestal, यानी कि ये जो पेडेस्टल है इसकी हमें क्या निकालनी है? हमें इसकी हाइट निकालनी है। ठीक है, तो यानी कि मुझे निकालना क्या है, मेरे पास थीटा दिया हुआ है, यहाँ पर भी ध्यान से देखो दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं, है ना। मान लो ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, दूसरा है डी बी सी। तो यहाँ पर भी दो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे हैं। हमारे पास थीटा की वैल्यूज हमें पता है। इसके अलावा निकालना क्या है? निकालना है ये हाइट ऑफ द पेडेस्टल, मतलब बेसिकली परपेंडिकुलर वाली साइड की हमको वैल्यूज निकालनी है। ठीक है, बेस का भी वैल्यू यहाँ पता नहीं है, लेकिन देखते हैं what can we do about it. ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम टैन थीटा को पिक करते हैं। ठीक है, दोनों ट्रायंगल्स में हम टैन थीटा की वैल्यू निकालते हैं। ठीक है, सबसे पहले चलते हैं हम triangle A B C, triangle A B C की बात करते हैं। तो ट्रायंगल ए बी सी में टैन 60 डिग्री क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर बाय बेस। अब मैं ये बड़ा सा ट्रायंगल ले रही हूँ, तो इसका परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा? Height of the tower plus height of the pedestal, मतलब height of the statue plus height of the pedestal, right? So that will be equal to the perpendicular. तो height of the statue plus height of the pedestal जो हमें पता नहीं है उसको हम लेटर से एच, एच डैश से डिनोट करते हैं ताकि आप हाइपोटेन्यूज से कंफ्यूज ना हो जाओ। ठीक है, so this will be perpendicular divided by base, base हो जाएगा बी सी जिसकी वैल्यू हमें पता नहीं है, तो हमने मान लिया कि ये जो डिस्टेंस है दिस इज बी। ठीक है, अब tan 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है आप बताओ मुझे। Tan 60 डिग्री होती है रूट थ्री। आई होप ये वैल्यूज अब आप फटाफट से बता पा रहे हो, that is very very important. ठीक है, तो ये हमें एक पहला, पहली एक इक्वेशन हमें मिली। ठीक है, अब हम चले जाते हैं हमारे दूसरे ट्रायंगल पे, which is triangle D B C.
और इस ट्रायंगल पे अगर हम tan थीटा की वैल्यू लिखें which is tan 45 degree is equal to perpendicular, इस छोटे से ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर है that is the height of the pedestal, यानी कि h dash divided by b। अब बच्चों tan 45 की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है exactly. So this is one. So one is equal to h dash by b, यानी कि b is equal to h dash. B की जो वैल्यू है h डैश की भी वही वैल्यू है, तो ये एक बहुत ही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन हमको यहाँ से मिल गई है, है कि नहीं? तो b की जगह हम h डैश भी लिख सकते हैं। अब इसी चीज को हम फर्स्ट इक्वेशन में अप्लाई करेंगे, तो फिर अब हमारा जो पहला इक्वेशन था वो इक्वेशन क्या बन जाएगा, root three is equal to one point six plus h dash divided by b की जगह भी हम एच डैश लिख देंगे। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो root three h dash is equal to one point six plus h dash, ठीक है। अब इसको सिंपल इक्वेशन की तरह सॉल्व करेंगे, यहाँ पर एच डैश इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा root three minus one into h dash is equal to one point six, यानी कि h dash is equal to one point six divided by root three minus one, ठीक है। एच डैश क्या है, हाइट ऑफ द पेडेस्टल है। अब इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई और कर सकते हैं, तो चलो सिंप्लीफाई जो है उसको हम इधर कर देते हैं क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है, है ना, यहाँ पे करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे मुझे क्या मिला, h dash is equal to one point six divided by root three minus one. तो इसको रैशनलाइज कैसे करेंगे, ऊपर नीचे दोनों तरफ रूट थ्री प्लस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ऐसे ही तो करते हैं ताकि हमें डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर ना मिले। ये root over three root over two हमें डिनोमिनेटर में कभी भी पसंद नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में आ जाएगा one point six into root three plus one, denominator क्या हो जाएगा a minus b into a plus b, तो क्या होता है a square minus b square, root three का स्क्वायर यानी कि थ्री माइनस वन का स्क्वायर यानी कि वन, तो ये हो जाएगा one point six divided by two into root three plus one, यानी कि ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट एट। तो यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा zero point eight into root three plus one metre. Space की कमी से थोड़ी सी खिचड़ी यहाँ पे पक गई है, लेकिन मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सभी लोग मेरे साथ साथ इसको सॉल्व कर रहे हो, और अगर आप साथ साथ सॉल्व कर रहे हो तो कोई कंफ्यूजन की कोई गुंजाइश ही नहीं है, है ना, क्योंकि इधर मैंने सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया है। तो अप्रोच क्या रहा, दोनों ट्रायंगल में से tan थीटा का एक्सप्रेशन लिख डाला हमने। जैसे ही हमने ऐसा किया तो चीजें अपने आप सॉल्व होने लगी, क्योंकि एक तरफ tan 45 था विच वाज वन, तो हमें ये एक, एक इक्वेशन मिल गया कि b और h डैश की वैल्यू बराबर है। उसी को जब हमने फर्स्ट वाले एक्सप्रेशन में डाल दिया, फर्स्ट वाले एक्सप्रेशन में इस b की जगह हमने डाल दिया h डैश, तो हमें एक सिंपल सा इक्वेशन मिल गया जिसे हम सॉल्व करके h डैश की वैल्यू निकाल सकें।
ठीक है, किसी को कोई डाउट, किसी को जरा सा भी कोई डाउट आई होप नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत मुश्किल तो ये चैप्टर ही नहीं है, है ना। हालाँकि बहुत से बच्चों को ये चैप्टर बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है, थोड़ा नहीं बहुत मुश्किल लगता है। उन्हें ऐसा लगता है कि यार हाइट्स एंड डिस्टेंस के जो क्वेश्चंस है ना वो हमसे सॉल्व ही नहीं होते। बट मुझे तो समझ नहीं आता कि क्यों नहीं होते, क्योंकि अगर आपको छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पता है और अगर आपको क्वेश्चन पढ़ के क्वेश्चन का मीनिंग अगर आप समझ पाते हो तो कुछ ऐसा है ही नहीं इसमें जो आपसे ना हो सके। ठीक है, ठीक है, सब बढ़िया चल रहा है, आगे बढ़ेंगे। तो चलो मेरे प्यारे बच्चों तैयार हो अगले सवाल के लिए, which is problem number seven, जहाँ पर हमें दिख रहा है एक तरफ है टावर तो दूसरी तरफ है बिल्डिंग। तो देखते हैं सवाल क्या कह रहा है। तो सवाल कह रहा है the angle of elevation of top of a building from foot of a tower, right. ये बिल्डिंग है, ठीक है, ये क्या है, ये है हमारी बिल्डिंग और ये है हमारा टावर। ये कौन सा टावर है ये भी बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में। The angle of elevation of top of a building from foot of a tower, मतलब बिल्डिंग के टॉप को अगर हम टावर के फुट से देखें, let us से कि ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, बहुत नीट नहीं आया, टेढ़ा मेढ़ा हो गया, मतलब ideally it is a straight line, ठीक है। तो अगर हम इसे देखें तो जो हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन होगा दैट इज 30 डिग्री, ये angle of elevation is 30 degree. और वहीं the angle of elevation of top of tower from foot of building is 60 degree. Tower के टॉप को अगर हम बिल्डिंग के फुट से देखें तो एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है, यह है 60 डिग्री। बड़ा घुमा मेरा सा सवाल है ना। एक बिल्डिंग है, एक टावर है, जब बिल्डिंग के फुट से टावर के ऊपर देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन कुछ और है, जब टावर के फुट से बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन कुछ और है, है ना। तो ये हमने बना लिया है। If the tower is 50 metres high, मतलब ये जो टावर है इसकी हाइट दी हुई है 50 metres, find the height of the building, हमें इस बिल्डिंग की हाइट निकालनी है, ठीक है, ये हमें निकालना है। ओके, अब यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल कितने बन रहे हैं, देखो एक तो ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल है, है ना, नेम, नेमिंग कर देते हैं, लेट्स से ए बी सी और इसको डी कर देते हैं। तो हमारे पास दो राइट एंगल ट्रायंगल है, एक तो है ट्रायंगल ए बी सी और दूसरा कौन सा है, दूसरा है डी बी सी, दूसरा है ट्रायंगल डी बी सी। अब इन दोनों राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर हमें थीटा की वैल्यू पता है और क्या पता है, इसके एक, एक इसमें से एक ट्रायंगल के लिए हमें परपेंडिकुलर पता है, दूसरे ट्रायंगल के लिए हमें परपेंडिकुलर की वैल्यू निकालनी है, बेस की वैल्यू किसी में भी नहीं पता है। मान लेते हैं कि ये जो डिस्टेंस है दोनों के बीच में दैट इज बी, ऐसा हमने मान लिया।
ठीक है, अब क्या करेंगे, दोनों ही केस में हम tan थीटा की वैल्यू लेंगे, क्योंकि tan theta deals with perpendicular and base, है ना। अब मजेदार बात यह है कि यहाँ पे दोनों राइट एंगल ट्रायंगल कुछ इस तरीके से बने हैं कि दोनों का बेस का वैल्यू सेम है, दोनों का ही आप देखो बेस बराबर है, यही तो है दोनों का ही बेस, है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, tan थीटा का एक्सप्रेशन दोनों ट्रायंगल के लिए लिख सकते हैं और बेस बी की जो वैल्यू निकलेगी उसको इक्वेट कर देंगे दोनों का। समझ में आया? नहीं समझ में आया? अभी करेंगे तो समझ में आएगा। पहले ट्रायंगल एबीसी में tan की वैल्यू लिखेंगे। देखो ए बी सी, इसमें tan 30 डिग्री है क्योंकि थीटा यहाँ पे 30 डिग्री है, तो इस वाली ट्रायंगल में ए बी सी में perpendicular is height of the building, ठीक है, एंड डिवाइडेड बाय बेस। तो हाइट ऑफ द बिल्डिंग को हम लेट अस सपोज x मान लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा x अपॉन बी। अब tan 30 डिग्री क्या होता है बच्चों, बताओ आप मुझे, one by root over three is equal to x by B. तो यहाँ से हम बेस की वैल्यू निकाल लेंगे, बेस क्या हो जाएगा root over three into x. ये हमारा पहला इक्वेशन है, ठीक है। अब चलते हैं ट्रायंगल डी बी सी की तरफ। ये, ये है ट्रायंगल डी बी सी, तो इसमें थीटा क्या है, इसमें थीटा है 60 डिग्री, तो ये हो जाएगा tan 60 degree is equal to perpendicular, मतलब टावर की height which is 50 metres divided by base which is B. तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, tan 60 डिग्री क्या होगा, root over three is equal to 50 upon B. तो यानी कि बी की वैल्यू हो जाएगी 50 अपॉन रूट ओवर थ्री। ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब अगर दोनों इक्वेशन को ध्यान से देखो बच्चों, तो दोनों ही इक्वेशन b की वैल्यू बता रहा है, यानी कि b की value root over three x भी है और b की वैल्यू 50 अपॉन रूट थ्री भी है। तो यानी कि ये दोनों b के वैल्यूज को हम इक्वेट कर सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 हम क्या कह सकते हैं कि root over three into x is equal to fifty upon root over three, यानी कि x की वैल्यू क्या हो जाएगी 50 upon root over three into root over three, that is 50 by 3 metres. So this will be the height of the building. इतना ही आसान था, था ना आसान है कि नहीं? अब यहाँ पे मैं ये भी बताती हूँ कि बच्चे गलती कहाँ पे करते हैं। बच्चे क्या करते हैं, जब इस डायग्राम को बनाते हैं ना, इस वाले सेंटेंस में कंफ्यूज हो जाते हैं कि angle of elevation from of top of building from foot of tower is 30 and angle of elevation of top of tower from foot of building is 60। और इसमें कंफ्यूज हो जाके वो समझ नहीं पाते हैं कि कौन से एंगल की वैल्यू 60 डिग्री है, कौन से एंगल की वैल्यू 30 डिग्री है। और ये कंफ्यूजन बच्चों क्यों होता है, क्योंकि एंगल ऑफ एलिवेशन होता क्या है, वो जो कॉन्सेप्ट है, वो जो डेफिनेशन है, वो जो समझ है, वही क्लियर नहीं होती।
तो इसीलिए हम डायग्राम तो बना लेते हैं, पर हम समझ नहीं पाते कि ये वाला एंगल होगा 60 या ये वाला एंगल होगा 60 या ये वाला एंगल होगा 60, तो हमारे दिमाग में वो कंफ्यूजन चलता है। बट ये कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं चलेगा अगर हम बिल्कुल, इसीलिए इस वीडियो के बिल्कुल शुरुआत में मैंने सबसे पहले समझाया था एंगल ऑफ एलिवेशन। हॉरिजॉन्टल से जब मैं फुट पे खड़ी हूँ, फुट से हॉरिजॉन्टल से कितने ऊपर है मेरा line of sight, line of sight ये है, तो हॉरिजॉन्टल के साथ वो एंगल बना रहा है 60। ठीक उसी तरीके से जब मैं टावर के फुट में हूँ तो हॉरिजॉन्टल मेरा ये है और लाइन ऑफ साइट ये है, तो एंगल बना रहा है 30। तो जो हमने समझा है एकदम बेसिक्स, उसको अप्लाई करते हुए क्वेश्चन को पढ़ेंगे और डायग्राम बनाएंगे। तो चलो बच्चों, अब हम देखेंगे Problem नंबर 8। और यहाँ पर जैसे कि हम देख ही रहे हैं, यहाँ पर जहाज दिख रहे हैं, लाइट हाउस दिख रहे हैं, जो कि हाइट्स एंड डिस्टेंसेस के बड़े प्रसिद्ध प्रॉब्लम्स हैं। तो जब हम इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर ही रहे हैं तो एक लाइट हाउस वाला प्रॉब्लम सॉल्व करना तो बनता ही है। तो चलो देखते हैं सवाल क्या पूछता है। ये कह रहा है कि as observed from top of a 75 metre high light house. वैसे लाइट हाउस क्या होता है ये तो पता ही होगा आपको। जैसे समुद्र के बीच में ना ऐसे बहुत ऊंचे से टावर्स होते हैं, जो समुद्र में जाने वाले जो जहाज होते हैं उनको वो गाइड करते हैं बेसिकली, ठीक है। तो एक ये जो लाइट हाउस है हमारे पास, इस लाइट हाउस की जो हाइट है that is given as 75 metre, ठीक है, ओके। अच्छा, angles of depression of two ships are 30 degree and 45 degree. यहां पर देखो दो जहाज आते हुए दिख रहे हैं, लेट अस से एस वन एस टू, ठीक है। और इनका एंगल ऑफ डिप्रेशन, डिप्रेशन की बात क्यों कर रहे हैं? देखो पहला ऐसा सवाल आया जहां पर हम एंगल ऑफ एलिवेशन की बजाय एंगल ऑफ डिप्रेशन की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम ऊपर से नीचे की तरफ देख रहे हैं। तो जब हम ऊपर से नीचे की तरफ देखते हैं तो हमें झुकना पड़ता है हॉरिजॉन्टल से, राइट। ये हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो इस हॉरिजॉन्टल के साथ हमारा जो लाइन ऑफ साइट है वो कितने एंगल्स बना रहा है, 30 डिग्री और 45 डिग्री। सो ये एंगल है 30 डिग्री और ये एंगल है 45 डिग्री, ठीक है। मतलब ऊपर से नीचे की तरफ देख रहे हैं तो ये एंगल्स बन रहे हैं। अब आप बोलोगे मैम ये तो ठीक है, बट यहाँ पर मेरा जो, अ, डायग्राम है ना कुछ अलग सा बन रहा है, मतलब थीटा जो है वो इधर है लेकिन मेरा राइट एंगल ट्रायंगल मेरे को इधर बनता हुआ दिख रहा है। उसमें कौन सी बड़ी बात है भाई, सिंपल मैथमेटिक्स तो पढ़ते आ रहे हो भाई। ये अगर 45 डिग्री है तो ये भी तो 45 डिग्री ही होगा, ऑल्टरनेट एंगल्स आर इक्वल, भूल गए क्या? उसी तरीके से ये अगर 30 डिग्री है तो ये भी तो 30 डिग्री ही होगा, क्योंकि ये भी ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, है कि नहीं? तो अब हमारे पास वापस से क्या मिल गया, एक दो राइट एंगल ट्रायंगल मिल गए, परपेंडिकुलर दिया हुआ है। निकालना क्या है, if one ship is exactly behind the other on the same side of the light house, तो दोनों जो है एक के पीछे एक है और लाइट हाउस के एक ही साइड है। कोई क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है जिसमें एक शिप इस तरफ है तो दूसरा इस तरफ है लाइट हाउस के।
Find the distance between the two ships, यानी कि हमें S1 और S2 के बीच के डिस्टेंस को निकालना है। इस तरह का क्वेश्चन हमने अभी कुछ टाइम पहले ही एक किया था, राइट, जहां परपेंडिकुलर दिया हुआ था, दो ट्रायंगल्स बन रहे थे और हमें उन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकालना था, जिसमें हमने देखा था एक बंदा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे वॉक करके जा रहा है। याद आया? याद आया? जल्दी बताओ। चलो याद आया तो बहुत बढ़िया, नहीं भी आया तो अभी जब हम सॉल्व करेंगे तो याद आ जाएगा। वैसे जिन जिन को याद आ गया है वो अपनी अपनी कॉपी में इसको सॉल्व करने लग जाओ, ठीक है। तो चलो अब थोड़ा सा फास्ट करेंगे क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस हम कर चुके हैं। तो पहले बात करेंगे इस ट्रायंगल की, दोनों ही ट्रायंगल के केस में tan थीटा की वैल्यू निकालेंगे। तो अगर हम बात करते हैं tan 45 डिग्री की, क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर बाय बेस। तो let us suppose अगर ये पॉइंट O है तो परपेंडिकुलर हो जाएगा 75 और बेस क्या हो जाएगा इस ट्रायंगल के लिए ओ एस वन, यानी कि हम लिख सकते हैं O S one is equal to seventy five। क्यों? क्योंकि tan 45 की वैल्यू होती है 1। तो ये हमारा पहला एक्सप्रेशन है। अब चलते हैं दूसरे ट्रायंगल पे, तो हम tan 30 की वैल्यू निकालते हैं। tan 30 डिग्री क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर जो कि 75 होगा अपॉन बेस, बेस हो जाएगा ओ एस टू, तो यह हो जाएगा 75 डिवाइडेड बाई ओ एस टू। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं O S two is equal to seventy five divided by tan thirty, tan thirty कितना होगा? One by root over three, यानी कि 75 रूट ओवर थ्री। ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर टू। निकालना क्या है? एस वन एस टू की वैल्यू निकालनी है। अब ओ एस टू पता चल गया, ओ एस वन पता चल गया, तो O S two minus O S one वही तो हो जाएगा एस वन एस टू, है कि नहीं? तो एस वन एस टू की वैल्यू क्या हो जाएगी? O S two minus O S one. तो ओ एस टू है seventy five root three minus seventy five, तो यानी कि ये हो जाएगा seventy five into root three minus one metres. तो ये जो है this is the distance between the two ships, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया। कुछ मुश्किल था? बिल्कुल भी नहीं था। इनफैक्ट इसी पैटर्न का क्वेश्चन किया था थोड़ी देर पहले, ठीक है ना। तो भाई जिन जिन लोगों ने खुद से सॉल्व किया, क्या आपका आंसर इतना ही आया है? क्या आपने करेक्टली सॉल्व किया इसको? अगर किया है देन गुड जॉब, ठीक है। तो क्या किया हमने, पहले एक ट्रायंगल से tan 45 के हेल्प से ओ एस वन निकाला, फिर दूसरे ट्रायंगल से tan 30 के हेल्प से ओ एस टू की वैल्यू निकाली, फिर S one, S one S two निकाला कैसे, O S two minus O S one से, ठीक है। तो ये था हमारा सवाल। तो चलो बच्चों अब देखते हैं प्रॉब्लम नंबर नाइन, ठीक है। आपको शायद इस पिक्चर को देख के ही लग रहा होगा कि प्रॉब्लम थोड़ा सा पेचीदा है, थोड़ा सा घुमा हुआ है। And let me tell you, ये प्रॉब्लम थोड़ा सा अलग है। अभी तक हम जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे वो कहीं ना कहीं थोड़े से एक ही ढांचे के थे, ये थोड़ा सा अलग पैटर्न है। क्या अलग है इसमें? मतलब बहुत बार ऐसा हो सकता है कि ये क्वेश्चन को पढ़ के ही बच्चे को लगेगा कि अरे यार ऐसा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें।
तो बच्चे पहले ही नर्वस हो जाएंगे, तो इसीलिए बाद में वो शायद अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल भी नहीं पाएंगे, है ना। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है, हम लोग अभी इस क्वेश्चन को कर लेंगे ताकि कैसा भी घुमा फिरा क्वेश्चन आपके सामने हो, आप उन सभी को पूरे कॉन्फिडेंस के साथ अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं क्वेश्चन को। A straight highway leads to foot of a tower. यह हाईवे है जो कहां पे पहुंचता है, एक टावर के फुट पे पहुंचता है। A man standing at top of a tower observes a car at an angle of depression of 30 degree. ये बंदा जो इस टावर के बिल्कुल टॉप पे खड़ा है, ये एक कार को ऑब्जर्व कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। जब ये कार को ऑब्जर्व कर रहा है तो इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है दैट इज 30 डिग्री, ठीक है। कहानी क्लियर है। Which is approaching foot of the tower with a uniform speed. लेकिन ये कार जो है ये एक जगह ठहरी भी नहीं है, ये कार जो है टावर की तरफ मूव कर रही है विथ अ यूनिफॉर्म स्पीड। ये uniform speed is very very important here, ध्यान देना। यूनिफॉर्म स्पीड सभी को पता है, राइट? फिजिक्स में हमने पढ़ा है यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब क्या होता है, अगर हम बराबर का डिस्टेंस कवर कर रहे हैं in equal intervals of time, right, मतलब मैं मान लो कि पहले एक मिनट में हमने एक्स किलोमीटर किया, अगले एक मिनट में फिर एक एक्स किलोमीटर और, उसके अगले एक मिनट में एक्स किलोमीटर और, तो अगर हर इंटरवल ऑफ टाइम पे हम इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम पे अगर इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहे हैं then that is uniform speed. तो ये कार जो है यूनिफॉर्म स्पीड के साथ चल रही है और ये टावर के फुट के तरफ आ रही है, ठीक है। सिक्स सेकेंड्स लेटर, छह सेकंड के बाद the angle of depression of the car is found to be 60 degree. मतलब पहले ये कार यहां पे थी, पहले इसकी पोजीशन यहां पे थी, यहां से छह सेकंड के बाद ये कार यहां पर आ गई और छह सेकंड के बाद जब कार यहां पर आ गई तो इसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वो कितना हो गया, वो हो गया 60 डिग्री, क्योंकि जब ये टावर के पास आ गई तो एंगल ऑफ डिप्रेशन भी बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। अच्छा, find the time taken by the car to reach the foot of the tower from this point. ध्यान देना, from this point, which point, this point, ये जिस पॉइंट पे अब आई है इस पॉइंट से टावर के फुट तक जाने में इस कार को कितना टाइम लगेगा। अरे वाह, यहाँ तो गजब हो गया। अब तक तो हमें सिर्फ डिस्टेंसेस निकालने पड़ रहे थे कि भाई कभी बेस निकालो, कभी हाइट, अ, परपेंडिकुलर निकालो, तो कभी हाइपोटेन्यूज निकालो। यहाँ पर टाइम निकालना है, कुछ बहुत अलग है, थोड़ा अलग तो है मैं मानती हूँ, बट बहुत अलग भी नहीं है। एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपको समझ में आ जाएगा ट्रिक, ठीक है। तो पहले, पहले ये बताओ कि क्वेश्चन समझ में आया, ठीक है, कि एक कार थी यहाँ पर, ठीक है, कार मूव की यूनिफॉर्म स्पीड के साथ, छह सेकंड के बाद इस पॉइंट पे आई। जब पहला वाला पॉइंट था तब इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन जो था वो 30 डिग्री था, यानी कि ये एंगल भी 30 डिग्री होगा। बाद में जिस पॉइंट पे पहुंचा वहां पे जाके इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है दैट इज 60 डिग्री, यानी कि ये एंगल 60 डिग्री होगा। हमें निकालना है कि अब इस पॉइंट से टावर के फुट तक पहुंचने में इसको कितना टाइम लगेगा।
ठीक है, तो यहाँ पर हम अप्रोच ये कर लगाएंगे कि अगर इतने डिस्टेंस को कवर करने में सिक्स सेकेंड लगा तो इतने डिस्टेंस को कवर करने में कितना टाइम लगेगा। बात को समझना, अगर मैं ये निकाल लूं कि ये डिस्टेंस कितना है तो हमें पता होगा कि भाई इतने डिस्टेंस को कवर करने के लिए सिक्स सेकेंड लगा था, और अगर मैं ये भी निकाल लूं कि ये डिस्टेंस कितना है तो मैं निकाल सकती हूँ कि फिर इतने डिस्टेंस को कवर करने के लिए कितना टाइम लगेगा। यानी कि मेरा पूरा फोकस क्या रहेगा कि ये जो बेस है ना, पहले तो नेमिंग कर देते हैं तो बोलने में इजी रहेगा। ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो अगर मैं यहाँ पर बी सी और सी डी के बीच का रिलेशन निकाल लूँ, राइट, क्योंकि बी सी डिस्टेंस कवर करने के लिए छः सेकंड लगा है, तो सी डी बी सी का अगर डबल है तो टाइम भी डबल लगेगा, सी डी अगर बी सी का हाफ है तो टाइम भी हाफ लगेगा, सी डी अगर बी सी का टेन टाइम्स है तो टाइम भी टेन टाइम्स हो जाएगा। समझ रहे हो बात को, क्योंकि स्पीड तो यूनिफॉर्म है। तो अगर मैं बी सी और सी डी के बीच में एक रिलेशनशिप निकाल दूं तो मैं निकाल सकती हूँ कि टाइम कितना लगेगा सी डी को कवर करने में। तुम लॉजिक समझ रहे हो, अप्रोच समझ रहे हो। अब चलो सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो अब मेरे पास हमेशा की तरह यहाँ पर दो राइट एंगल ट्रायंगल है और इन दोनों राइट एंगल ट्रायंगल में हम टैन की वैल्यू निकालेंगे। टैन की वैल्यू क्यों निकालेंगे? क्योंकि मैं यहाँ पर हेवीली बेस पे डिपेंडेंट हूँ, मुझे बेस के बीच का रिलेशनशिप चाहिए, ठीक है, इसीलिए मैं टैन यूज करूंगी। तो एक एक्सप्रेशन मैं लिखूंगी टैन थर्टी डिग्री के लिए, दूसरा एक्सप्रेशन मैं लिखूंगी टैन सिक्सटी डिग्री के लिए। तो टैन थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा, इस टावर का हाइट, ठीक है। अभी के लिए let us suppose मैं टावर के हाइट को क्या लिखूं, let us suppose कि टावर के हाइट को मैं लिखती हूँ let us से टी, नहीं टी लिखूंगी तो कंफ्यूजन होगा, टावर के हाइट को मैं वाई लिखती हूँ, ठीक है। एच लिखना नहीं चाहती हूँ कि कहीं बच्चे हाइपोटेन्यूज से कंफ्यूज ना हो जाए। तो टावर के हाइट को मैंने मान लिया वाई, और let us से कि ये नीचे का जो डिस्टेंस है ना उसको अभी देखते हैं हम लोग क्या करेंगे। तो tan थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा, y divided by B D, तो ये हो जाएगा y divided by B D, ठीक है। tan थर्टी डिग्री कितना होता है, tan थर्टी डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, बी डी को हम लिख सकते हैं y divided by one upon root three, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट एक्सप्रेशन है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर हमने tan थर्टी डिग्री की वैल्यू निकाल ली। अब हम tan सिक्सटी डिग्री की बात करेंगे। tan सिक्सटी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर जो कि है y डिवाइडेड बाय बेस जो कि है सी डी, तो ये हो जाएगा y upon C D. Tan sixty degree की वैल्यू कितनी होती है, root over three is equal to y upon C D, ठीक है। तो यानी कि यहां से हम लिख सकते हैं कि y is equal to root over three into C D, ठीक है। ये मेरा इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब हम क्या करेंगे, दोनों ही केस में देखो y इन्वॉल्व है, तो एक काम हम ये कर सकते हैं, दोनों ही केस में हम y का एक्सप्रेशन निकाल लेते हैं। यहां से भी हम निकाल लेते हैं y कितना हो जा रहा है, B D upon root three.
ठीक है, तो अब दोनों ही केस में y की वैल्यू निकल आई है तो हम उसको इक्वेट कर सकते हैं, है ना। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं फ्रॉम वन एंड टू, हम क्या कह सकते हैं, root over three C D is equal to B D upon root over three, ये लिख सकते हैं हम, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब आप देखो ये जो एक्सप्रेशन हमें मिल रहा है ये सी डी और बी डी के बीच में मिल रहा है, सी डी और बी डी के बीच में मिल रहा है, बट मुझे किसके किसके बीच में चाहिए, मुझे सी डी और बी सी के बीच में चाहिए रिलेशन, क्योंकि बी सी को कवर करने में सिक्स सेकेंड लगा है ये मुझे पता है, तो मुझे बी सी और सी डी के बीच में ये एक्सप्रेशन चाहिए। ये मैं कैसे ला पाऊंगी, जो बी डी है इसको मैं बी सी प्लस सी डी लिख सकती हूँ, बिल्कुल लिख सकती हूँ। ध्यान दो बच्चों, ध्यान दो, कॉपी में भी करते करते समझो, वरना जो है it will all go waste, समझ में नहीं आएगा। बी डी जो है ये क्या है, B C plus C D है कि नहीं, तो बस यहाँ पे लिख डालो। तो इसकी कैलकुलेशन अब यहाँ करेंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड पे रहेगा root over three C D, right hand side पे बी डी की जगह मैं क्या लिखूंगी, B C plus C D divided by root over three. ठीक है, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए बी सी और सी डी के बीच में एक एक्सप्रेशन। तो बी सी के टर्म को एक तरफ ले जाते हैं, सी डी के टर्म्स को एक तरफ ले जाते हैं। ठीक है, तो let us से इधर हमने क्या किया, ये रूट थ्री को इधर ले आए, तो ये क्या हो गया, ये हो गया थ्री सी डी, क्योंकि root three into root three क्या हो जाएगा, three, three C D is equal to B C plus C D. अब सी डी को भी इधर ले आते हैं तो क्या हो जाएगा, two C D is equal to B C, right. इसका मतलब सी डी क्या हो गया, C D is equal to B C upon two. देखो बच्चों, this is what we wanted, हमें यही चाहिए था। हम जानना चाह रहे थे कि भाई बी सी की जो वैल्यू है और सी डी की जो वैल्यू, इनका क्या रिलेशन है, क्योंकि बी सी जितना भी डिस्टेंस था उसको कवर करने के लिए छह सेकेंड लगा था, राइट। तो बी सी जितना डिस्टेंस था उसको कवर करने के लिए छह सेकेंड लगा था, राइट। तो बीसी के आधे डिस्टेंस को कवर करने के लिए टाइम भी आधा लगेगा, समझ रहे हो। यहां से हमें ये पता चला कि सी डी की जो वैल्यू है, ये जो सी डी है ये बीसी का आधा है, समझे। अब बीसी को कवर करने के लिए टाइम कितना लगा था, बीसी इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए टाइम लगा था सिक्स सेकेंड्स। अब चूंकि ये गाड़ी यूनिफॉर्म स्पीड से जा रही है तो हम कह सकते हैं कि बीसी का आधा डिस्टेंस कवर करने के लिए टाइम कितना लगेगा, टाइम भी आधा लगेगा विच इज थ्री सेकेंड्स, और बीसी का आधा डिस्टेंस जो है that is nothing but CD.
यानी कि पॉइंट सी से लेकर के फुट ऑफ द टावर तक जाने के लिए टाइम कितना लगेगा? 3 सेकेंड्स। था ना थोड़ा अलग सा क्वेश्चन, सेम पैटर्न का क्वेश्चन नहीं था बट मजेदार क्वेश्चन था। मुश्किल एक बार के लिए बोल दूँगी मैं कि हाँ थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन था, बिकॉज इस क्वेश्चन का थोड़ा अप्रोच अलग था। तो बहुत से बच्चे शायद डायग्राम वगैरह बना लेंगे बट उसके बाद भी वो ये नहीं समझ पाएँगे कि वो टाइम मतलब टाइम को कैसे रिलेट करे डिस्टेंस के साथ। तो वहाँ पर आपको फिजिक्स की बेसिक्स याद रखनी होगी। स्पीड क्या होता है? डिस्टेंस पर यूनिट टाइम। अब अगर यहाँ पर स्पीड यूनिफॉर्म है, इसका मतलब है जब वो बी से सी गया था तब भी जो स्पीड था, जब वो सी से डी जाएगा तब भी वही स्पीड है। तो डिस्टेंस अगर डबल होगा तो टाइम भी डबल हो जाएगा, डिस्टेंस आधा होगा तो टाइम भी आधा हो जाएगा, है ना। तो ये इसका कोर कॉन्सेप्ट था जिसके बिना ये क्वेश्चन सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल था, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। और अब हम लोग देखेंगे हमारा full and final question of this video.
ये तो बहुत आसान था, क्यों बच्चों?
तो चलो मेरे प्यारे बच्चों, अब हम आ पहुँचे हैं हमारे आखिरी सवाल पे। आखिरी सवाल थोड़ा हटके है लेकिन बहुत आसान है, ट्रस्ट मी बहुत आसान है। जनरली आप लोगों की एक्सपेक्टेशन ऐसी रहती है कि जो लास्ट वाला क्वेश्चन होगा वो सबसे मुश्किल होगा, लेकिन मैंने सबसे मुश्किल क्वेश्चन को लास्ट सेकंड नंबर पे डाल दिया था ताकि आखिरी क्वेश्चन करते हुए बिल्कुल मजे ही आ जाए, ठीक है। एंड ट्रस्ट मी ये बहुत आसान क्वेश्चन है। यस, क्वेश्चन क्या कह रहा है? The angles of elevation of the top of a tower from two points at a distance of 4 meter and 9 meters from the base of the tower and in the same straight line with it are complementary. बड़ा लंबा सा सेंटेंस हो गया। मतलब अगर हम इस टावर के टॉप को देखें इन दो पॉइंट्स से, ठीक है, लेट अस सपोज ये पॉइंट P1 है, ये पॉइंट P2 है, तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन है, राइट, जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो क्या है? दे आर कॉम्प्लीमेंट्री। मतलब अगर इस एंगल की वैल्यू x है तो दूसरे वाले एंगल की वैल्यू कितनी होगी? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है मतलब दोनों एंगल का सम इज 90 डिग्री। तो अगर इसकी वैल्यू x होगी तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 90 माइनस एक्स, ठीक है, उसी को कॉम्प्लीमेंट्री कहते हैं। Prove that the height of the tower is 6 metres. तो यहाँ हमें प्रूव करना है कि इस टावर की जो हाइट है दैट इज 6 मीटर। और क्या क्या दिया हुआ है कि इन, इन पॉइंट्स का जो डिस्टेंस है from the tower that is 4 metres and 9 metres, ये दिया हुआ है, राइट। मतलब ये वाला जो पॉइंट, पॉइंट है ये कितनी दूरी पे है? ये 4 मीटर्स दूरी पे है। ये वाला जो पॉइंट है यहाँ से टावर के बेस से ये कितनी दूरी पे है? ये 9 मीटर्स दूरी पे है, ठीक है, ये दिया हुआ है। यानी कि हमें बेस की वैल्यू दी हुई है, थीटा हमने x और 90 माइनस एक्स के टर्म्स में लिख लिया है। हमें निकालना क्या है? टावर की हाइट निकालनी है, ये हाइट निकालनी है। तो यहाँ अभी के लिए हम हाइट को x मान लेते हैं, ठीक है। निकालनी है तो हम निकालेंगे तो वो अगर सिक्स मीटर निकल के आ गया तो हेंस प्रूव्ड हो जाएगा, है ना। तो चलो फिर लिखते हैं tan की वैल्यू। दो ट्रायंगल्स हैं यहाँ पर, एक तरफ tan x है तो दूसरे तरफ tan 90 माइनस एक्स है। तो tan x की वैल्यू क्या हो जाएगी इस बड़े वाले ट्रायंगल में? हाइट, अच्छा सॉरी मैंने इसको भी हाइट को भी x लिख दिया और एंगल को भी x ले लिया है। तो लेट अस से हाइट को यहाँ पर अब हम h ले लेते हैं, क्योंकि इतने क्वेश्चंस आप कर चुके हो, अब आप हाइट के h को हाइपोटेन्यूज से तो कंफ्यूज नहीं करोगे I guess, ठीक है। तो tan x की वैल्यू क्या हो जाएगी? Perpendicular which is height of the tower divided by base, tan x है मतलब ये बड़ा वाला बेस विच इज नाइन मीटर्स, तो ये हो जाएगा h अपॉन नाइन, ठीक है। Tan 90 माइनस एक्स की अगर बात करें, मतलब ये वाला एंगल, इसके केस में भी परपेंडिकुलर तो h हो जाएगा, बेस क्या हो जाएगा फोर मीटर्स, तो ये हो जाएगा h अपॉन फोर, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ मजेदार बात ये हो गई, tan 90 माइनस थीटा होता क्या है, Trigonometry में पढ़ा था ना हमने, tan 90 minus theta is cot theta, तो cot x की वैल्यू है ये h अपॉन फोर। अब इससे भी मजेदार बात यह है कि cot x क्या होता है, tan x का रेसिप्रोकल होता है, तो यानी कि ये जो cot x है इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन tan x भी तो लिख सकते हैं, है कि नहीं? लिख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यानी कि इस cot x की जगह हम वन अपॉन tan x भी लिख सकते हैं, तो one upon tan x is h upon four. तो यानी कि यहां से हम लिख सकते हैं tan x is equal to four upon h. But ये क्या बात हुई, यहां तो हमने देखा था tan x is h upon nine, यहां हम देख रहे हैं tan x is four upon h, यानी कि दोनों के ही इस वाले राइट हैंड साइड को हम इक्वेट कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही tan x की वैल्यू है। तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू हम क्या लिख सकते हैं, h upon nine is equal to four upon h. तो इससे क्या होगा, h square will be equal to thirty six, which means h will be equal to six meters. Hence proved. यही प्रूव करना था, बताया था ना, आखिरी क्वेश्चन है लेकिन है काफी आसान। तो इस क्वेश्चन का मेन ट्रिक कहाँ पे था, यहाँ पे था कि tan 90 माइनस थीटा को हमें लिखना है cot theta. अब आप सोचोगे कैसे कि यहाँ पे मुझे ये लिखना है, सोचोगे ऐसे कि भाई ये दो जो एक्सप्रेशन हमें मिले इसमें h को हम इक्वेट तो नहीं कर सकते क्योंकि h को हमको हमें रखना है, राइट। तो यानी कि h की वैल्यू हमारे लिए कीमती है, उसके साथ कोई हेरा फेरी नहीं कर सकते। इसका मतलब हम किसके साथ खिलवाड़ कर सकते हैं, ये tan 90 माइनस एक्स के साथ। तो दिमाग चलाओ, tan 90 माइनस एक्स को और क्या कर सकते हैं। जैसे ही tan 90 माइनस थीटा हम सोचते हैं तो तुरंत दिमाग में आता है cot theta, लिख डालो cot theta. उसके बाद देखो चीजें मैथ्स में ऐसा ही होता है, एक बार आप you know दिमाग को फ्री छोड़ दो, एक बार एक स्टेप आपने कर लिया, अपने आप रास्ते बनते जाते हैं सॉल्यूशन की तरफ जाने के लिए, ठीक है ना। तो I hope this was good, you were able to solve it and I also hope कि इन 10 क्वेश्चंस को करने के बाद अब NCERT के क्वेश्चन तो आप डेफिनेटली कर पाओगे। इनफैक्ट अगर आप R S Agarwal, R D Sharma जो भी बुक आप फॉलो करते हो उसके क्वेश्चंस भी आप ज़रूर कर पाओगे। ठीक है, तो भाई Maths है, सिर्फ Video देख के आराम से बैठ जाने से चलेगा नहीं। Video देखने के बाद अब फटाफट से किताब उठाओ, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करो और Applications of Trigonometry पे पूरा अपना होल्ड बना लो।
LearnoHub एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलते हैं videos, notes, NCERT solutions, sample papers and online tests absolutely free of cost. इतना ही नहीं, LearnoHub class 11-12 YouTube channel पर चलते हैं free batches for 11th and 12th। Class 11th के बच्चों के लिए Atharv batch Monday to Friday at 4:30 PM और क्लास 12th के बच्चों के लिए Anant batch Monday to Friday at 6 PM। अगर आप या आपके जान पहचान का कोई तैयारी कर रहा है नीट या जेईई का, तो हमारे यूट्यूब चैनल पर है LearnoHub नीट पे जीत, जेईई पे जीत का complete course absolutely for free. इनमें चैप्टर्स की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस, लाइव क्लासेस, ढेर सारे क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिटेल्ड में कवर्ड हैं। और तो और you can ask all your doubts absolutely for free at ask question section of LearnoHub. हमारा Android App भी है। आप वन ऑन वन क्लास लेना चाहते हो तो है LearnoHub Swayam at a very affordable price. LearnoHub free है पर बेस्ट है।
तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आप पहुंचे हैं इस Video के एंड तक और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आप सभी मेरे साथ अभी तक हो, ये सारे के सारे 10 क्वेश्चंस अगर आपने मेरे साथ साथ सॉल्व किए हैं तो I am very confident कि अब आप किसी भी किताब से कोई भी क्वेश्चन उठाओगे तो you will feel more confident, you will be able to solve most of them. और उसके बाद भी अगर गलती से कहीं पे आप अटक जाते हो, कहीं पे आपको कुछ कंफ्यूजन हो जाता है, तो आप तुरंत से हमारे वेबसाइट या ऐप के आस्क क्वेश्चन सेक्शन पे अपना डाउट पूछ सकते हो। ठीक है, इतना ही नहीं, अगर आपको इन सारे वीडियोस को देखने, इस पूरे Video को देखने के बाद, क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद भी अगर आपको लगता है कि नहीं आप कुछ और एडवांस्ड लेवल ऑफ Trigonometry के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हो या फिर कुछ और higher level of questions try करना चाहते हो और हमारे साथ आप one on one personalised class book करना चाहते हो, तो आप वो भी कर सकते हो विथ LearnoHub Swayam। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मैं बहुत ही जल्द मिलूंगी एक और धमाकेदार ज़बरदस्त Video के साथ। तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.